नमस्कार समाचार प्लस में आपका स्वागत है आपके साथ में हूँ बंदरनस रोही पूर्वसीम अखलेश रादव ने चार विक्रमादिते मार्ग परस्थित अपना सरकारी आवास राज्य संपत्ति विभाग को हैंड ओवर कर दिया है कैसा है अखलेश का पुराना आश्याना आज कैमरे पर पहली बार आपको दिखाएंगे अखलेश का पूजा घर से लेकर सब कुछ आपको समाचार प्लस दिखाएगा अखलेश के पूराने बंगले का जौय जाल लिया है हमारे समवादाता ने उत्तर प्रदेश में पूरों मुख्यमंत्री आखिलेश यादव के उसावास पे जहां वो अपने पूरे परिवार के साथ रहते थे आपको तस्वीरों में दिखाएंगे इस बंगले को तमाम इस तरह के तमाम बाते ऊट रही थी इस बंगले को लेकर फिलाल हम बंगले के उपरी हिस्से में हैं, यहां पर अखिलेश यादो, उनकी पत्नी डिमपल यादो और उनके तीन बच्चे यहां रहा करते हैं थे तमाम आरोप भी लगे, तमाम आरोपों के बीच में, अब यह जो बंगला है, वो पूरी तरह से राज सम्पत्तिकर विभाग को दे दिया गया है, सौप दिया गया है, हलाकि तोड़ फोड की बाते चरूर कहीं गई, तोड़ फोड की गई इस बंगलों में, लेकिन फिलहाल जो तस्वीरें हैं, वो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, पहली बार जो है, यह एक तरह से कहा जाए, राज सम्पत्तिकर विभाग को सौपने के बार, पहली बार जो मेडिया के कैमरे हैं, वो इस बंगले के अंदर पहुंचे हैं, तमाम यह उपरी हिस्सा है, छोटा सा हिस्सा यह भी है, लिविंग एरिया जैसा, लेकिन आप यह देखिए, यह पूरा का पूरा बंगला, जो आप देख सकते हैं, कि लगभग जैसा कहा जाता था, कि पूरा सेंट्रली एसी थी, था यहां से बंगले का जो एसी है, वो निकाल लिया गया, उसके अलावा अग सेंट्री हिस्से में आप देख सकते हैं, कि जो एसी का हिस्सा है, वो ऐसे ही दिखाई दे रहा है, लेकिन यहां जो एसी लगाए गये थे, वो एसी निकाल दिया गया है, तो इसे तमाम बदलाव जरूर किये गये हैं, चुकि बताया जाता है कि अखिलेश यादों जब मु से बाहर निकलते हैं, तो यह भी एक अप लीविंग एरिया देख सकते हैं, यहां पर लिफ्ट एरिया, यहां पर लिफ्ट एरिया ज़रूर दिखाऊंगा आपको चुकि लिफ्ट एरिया यहां पर लिफ्ट भी नहीं है, हलांकि लिफ्ट एरिया यहां पर लिखा हुआ है लेकिन ऐसा लगता है कि खाली करने के पहले जो लिफ्ट थी वो लिफ्ट भी यहां से उखाड ली गई है लां के सामने का हिस्सा लिखाएंगे। या अगर आप बाहर देखे तो बाहर जो यह गार्डन है तमाम सारे पेटल पॉद्धे लगे हुए हैं यह गार्डन एरिया है आप देख सकते हैं चुकि अखले शाहता समय समय प्रसेबाम दो पेटल पौदों की वकालत करते थे जनेश्वन मिस पार्क में भी उन्होंने बहुत सारे विदेशी पेल लगवाएं हैं जो सायद कहीं और देखनों को ना मिले चुकि यह उनका आवास है उनका घर है जहां वो अपने पत्नी और बच्चों के साथ रहते थे तो यहां भी आप तरह के तरह के जो है तो प्लांट्स हैं वो देख सकते हैं थोड़ा और आगे बढ़ेंगे अगर हम थोड़ा और आगे बढ़ते हैं बंगले के दूसरी हिसी चुकि यह बंगले का उपरी हिस्सा है आप देखिए यहां पर भी जो एक और हिस्सा है यहां पर दिखाते हैं आपको ये मंदिर है आप देखिए मंदिर है यहां मंदिर में तमाम जो मंदिर के ऊपर जो लाइट्स और तमाम चीहें जो लगी हुई थी वो निकाल ली गई है हला कि मंदिर छोड़ दिया गया है मार्बल का यह मंदिर है पूजा घर है अखले श्यादो के बंगले का वो भी अपूरी तरह खाली है अगर आप ऊपर देखें च्छत पर देखें तो च्छत पर यह तमाम जो लाइट्स है वो अभी रह गई है हला कि कोशिस यह जरूर की ग कमरा है यहां पर आपको ले चलते हैं यह साथ अखले श्यादो कि तीम बच्चे थे तीम बच्चे साथ यह बच्चों का कमरा कह सकते हैं यहां पर भी तमाम तब दिलिया डेर सारी तब दिलिया की गई है यहां पर यह भी पूरा का पूरा जो है वो सेंट्रली एसी है यहा ताकि okay cool इसके अलामा तमाम सारी धिवारों पर जो है और मैसेज लिखे हुए हैं यह भी दिखाते हैं यह निशेत रूप से अखलेश यादों के बच्चों का कमरा है जो यहां से भी जो तमाम जो electrical equipment थे वो निकाल दिये गए हैं अलागे ये भी centrally AC है यहां पर तमाम इस तरह के message दिवारों पर लिखे हुए है अखले श्यादों के बच्छों का कमरा निश्ची तरुप से पूरी तरह से यह देख रहा है इसके अलावा अगर यहां अंदर देखें हैं यहां पर भी यहां से exit करने का रास्ता यहां फिर हम stairs पर आ जाते हैं उसके अलावा और भी सारी तस्वीरे हैं यहां एक छोटा सा जो अगर देखा जाए पोर्च और है जो बच्छों के कमरे से निकल के बाहर जा सकते हैं तो खुल मिलाकर के कह सकते हैं एक बड़ा जो कहा जाता था कि लगबग तीन बंगलों को तोड़ कर यह पूरा का पूरा बंगला बनाया गया था और हलाकि अखले श्यादों ने कोशिस भी की थी इसके लिए सुप्रीम कोर्ट भी गय थे और आपको एक तस्वीर दिखाते तो जो तोड़ फोल की बात कही जा रही थी वो सही है कहीं न कहीं बंगले के जो अंदर के जो तमाम हिस्से हैं वो तोड़े फोले गए हैं उसके अलामा जो तमाम इस तरह की कीमती चीजे थी वो बंगलों से निकाली गई हैं तो खुल मिलाकर के कह सकते हैं कि अब पूरी तरब को अखलेश या दोगा जष्छी बच्चो के साथ रहते थे अपनी पत्नी के साथ रहते थे आज पूरा का पूरा खाली है और जो तमाम बगने के अंदर की तसवीरें है आज लोग देख रहे हैं मिडिया के तमाम लोग यहां अन है मिडिया के कैम instructor चाहरा है फ्लिश च तो सेम अखलेश रादव के पुराने बंगले में पहुचिय हमारे समवधाता ने यहां बने हुए गाड़न और स्विमिंग पूल के साथ ही बंगले के निचले हिस्थे का भी जाय सालिया आपको दिखाया अभी फार्स फ्लोर का हिस्था दिखाया अभी ग्राउन फ्लोर की तस्वीरे आपको दिखा देते हैं देखिए ऐसा लगता है कि जब पता चला अखलेश यादव को कि अब वाकई में बंगला खाली करना पड़ेगा तो उसके बाद भी इस बंगले में हाँ खार दी गई है उसके अलावा जो पॉइंट थे एसी के वो जलवाजी में जितना भी समेटा जा सका है वो समेट लिया गया है तमाम चीजें हैं तमाम बदलाव किये गए हैं यहाँ पर एक यह चुकि एक लिविंग रूम है खलेश यादव के घर का फर्स फ्लोर का य यहाँ पर भी सायद कुछ बातरूम जैसा था एक छोटा सा हिस्सा है इस कमरे का ऐसे यसे तमाम कमरे हैं जो यहाँ दिखाई दे रहे हैं फिलाल यह नीचे का हिस्सा है और तस्वीरों में आपको दिखाएंगे और आगे ले चलते हैं थोड़ा और अगर हम आगे बढ़त अगी थी जो तमाम कीमती लाईट्स और तमाम चीजें हैं लगबक सबके सब उनिकाले जा चुके हैं अ न्यचरा ही कमरे चलते हैं मैं यहां पर भी सीम वही स्थिति है लेकिन यहां पर तोर्फोर कुछ कम हुई है यहां पर सिर्फ और सिर्फ जो स्विचेज है वो निकाले गये हैं अगर यहां ऐसा लगता है उपर अगर हम छट पर एक बार दिखाएंगे जरू दिखाएंगे ऐसा लगता है कि जो भी चीजे निकाली गई है लग वह कोशिश किया गया है कि उसे प्लास्टर आप पेरिस से या किसी अन्य चीज से बंद किया जा सके जिससे बाद में यह पता एक और बड़ा कमरा है चुकि जब अखिलेश यादो पार्टी का भी तमाम यहां पर आते थे टेख्यक्त और और शीज परम से एक कहतें यहां बहुता है चिस यू ठीक सामनें एक स्वीमींघ पूल दिख सकते हैं आगया है ऐसा लगता नहीं है कि यहां कभी swimming pool रहा होगा लेकिन जो जानकार है जो लोग कता है उनका साफ कहना है यहां swimming pool एक छोटा swimming pool हुआ करता था जो अब नहीं है उसके नाम यहां पर भी आप देख सकते हैं कि जो तमाम electrical fittings हैं वो निकाली जा चुकी हैं सब्तार लटक रहे हैं तमाम चीजे यहां से भी निकाली गई हैं तो पुल मिला के कह सकते हैं कि एक पूरी की पूरी तैयारी जरूर की गई है इस बंगले को छोड़ने के पहले कि जो भी कीमती सामान हो वो कम से कम वो निकाले जा सके हैं औ समाचार प्लस और कैसा था पूर्फ सें अकलेश श्यादव का कीचन ये भी आपको दिखाएंगे समाचार प्लस अक्लेश के पुराने आश्याने के किचन का भी जाजा लिया की कि अब बंगल्य अकला तमां मुस्सा आपको दिखा चुके हैं एक और हिस्से मेले चलते हैं आपको ले चलते हैं यह दिखी यह जो है किअंग रहा होगा यही अच फिर्यख इसको आप देखके समझ सकते हैं कि इनिशेट रूप से यह कीचन रहा होगा यहां पर भी दो स्प्लीट एसी लगे हुए थे यह दोनों के दोनों स्प्लीट एसी अब यहां पर नहीं है उसके अलामा जो तमाम चारों तरफ बाकी आप एलेक्टिकल फिटिंग्स तेखिए व तमाम जो जमीन पर आपको तमाम इसके वायरस वगरा साली चीए दिखेंगे यह यह तमाम जो गैस की पाइप लाइन है वो यहां पर मौजूद है इसे देखके लगता है कि कम से कम जरूर यहां पर दो जो गैस तोब हैं वो रहे होंगे इसके लावा यह एक हिस्सा मुझे लगता है कि यह वाशिंग एरिया है यहां बरतन वगरा धुले जाते हैं यहां पर भी तमाम चीजे जो सिंग और तमाम चीजे हैं वो निकाली जा चुकी है यहां से पूरा का पूरा यह पूरा का पूरा जो सिस्टम होता है वो यहां से उखला हुआ है इसके लावागर हम थोड़ा सा और अगर निकले इस kitchen area थोड़ा सा बाहर निकले बाहर और देखिए यहाँ पर यह एक washing area टाइप का दिख रहा है यहाँ पर भी यह साफ निशान जो आप है देख सकते हैं इसे साफ अन्दाजा लगाया जा सकता है कि यहाँ से भी तमाम चीजे जो है वो उखारी गई हैं तो कुल मिला के पूरी भरपूर कोशिश हुई है चुकि खुद अखिले श्यादों ने इस बंगले को अपनी देख रेख में बनाया था इसके बाद अगर हम बंगले से बाहर निकलते हैं तो गार्डेन का एरिया हम गार्डेन इरिया में ले चलते हैं आपको यह यहां तमाम जो पेड़ पौधे लगे हुए हैं और यह वो स्वीमिंग पूल है स्वीमिंग पूल जिसों मताया जा रहा है कि यहां स्वीमिंग पूल हुआ करता था लेकिन आप देखिए स्वीमिंग पूल जो है पूरा का पूरा पूल जो है यहां से उख़डा हुआ है और पूरी की पूरी उसके ऊपर यहे ये रेत भरी हुए है। इसे देखके साहर नहीं कह सकते आपकी यहां कभी सुविंग पूल रहा होगा। लेकिन यह सुविंग पूल का एरिया है। जो पहले यहां पर था। तमाम तब्दीलियां की गई हैं तमाम बदलाव हुए हैं अलग-अलग हिस्सों में फिलहाल कोशिश ये जरूर की गई है कि बंगला खाली करने के पहले जो भी यहां पर कीमती सामान है वो निकाल लिया जाए लखनू से कैमरामन अमित साहने के साथ मनिश्पान डे समाचार प्लस चले अब आपको दिखाते हैं के लिए शीयादव के जिम एरिया को जिसका हमारे समाधाता ने जाज लिया है बगले के तमाम हिससे तमीं आपको दिखा सकते हैं आप एक और हिस्से से बताया जारा है यहाँ पे बताया जा रहा है जो यह यह शेक्स को बादा चुब लाइसंटाए से है यहां पर जो नंदर ले पूरी तरह से तूटा हुआ है ति यहां पनका हिस्स है कि पूरी कोशिश की गई है कि कोई भी ऐसा कीमती सामान ना बचे इस बंगले में जो पहले रखा गया था उसके लावा थोड़ा सा और दूसरे हिस्से में ले चलते हैं आपको ये साइब ये जीमिंग एरिया है साइब मुझे लगता है जी बिल्कुल ये जीमिंग एरिया है यहाँ पर देखिए तमाम जो एक्पिपमेंट्स है वो यहाँ से निकाले जा चुके हैं दिवालों पर देखिए यहाँ निश्य रूप से बुडेंग फ्लोरिंग रही है कोशिश की गई है कि तमाम जो फ्लोरिंग जो वाल्स है वो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से दिखाई दे रही है यह यह भी पूरा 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 हिस्सा निकाला जा चुका है यहां से सीधियां भी हैं उपर जाने की सीधियां हैं यहां पर भी आपको जरूर ले चलेंगे यहां भी एची और दिखाएंगे आपको यहां देखें तमाम यह तमाम हिस्से हैं जो लोहे के तमाम हिस्से हैं कटे हुए हैं यहां पर यहां से एरिये से बहार निकलने पर यह यहां पर भी तमाम लगता है कि यहां भी पहले कुछ ना कुछ रिक्सिंग जरूर रही होगी इसके लाओ यह बंगल इस जो जिम का जिम का उपरी हिस्सा भी है उपरी हिस्से में भी हम आपको ले चलते हैं यहां से देखिए यहां से यह सीधिया शुरू है अगर सीडियों से ऊपर चलते हैं तो ऊपर ले चलते हैं उपर भी आपको दिखाते हैं यहां पर भी कोशिस लगभख सारी का हिस्सा है यह तमाम जीमिंग एरिया था यह तमाम जो एक तरह से निकाला गया है उसके अलामा अगर देखा जाए उपरी जो सेंटल एसी का जो यह हिस्सा था यह भी यहाँ से गायब है थोड़ा सा और निकलते थोड़ा और बाहर निकलते हैं और भी चीजें हैं और भी दिखाते हैं आपको यह बंगले का दूसरा पार्ट है यहां पर भी पूरा का पूरा जो तमाम चीजें हैं यह देखिए यहां पर भी अगर देखें यह जो च्छत है यह च्छत पूरी की प तो लग लग कोशिश यही रही है कि जो बंगले का जो पूरा का पूरा जो कीमती सामान है जो आरोप लग रहे थे कि बंगला छोड़ने के पहले जो तमाम कीमती सामान है वो निकाल लिया गया तो वो कहीं न कहीं तस्वीरों को देखने के बाद तमाम जो आरोप हैं उन आरो जो आप देख रहे हैं लोहे के आप देख सकते हैं यहां यहां कभी लाइट्स लगी हुई थी ऐसा देख के अंदाजर लगा जा सकता है लेकिन देखिए बकाइदे एक स्कुट गारीकी से यहां एक खम्धे को काटा गया है उसके अनामा यह जो एक पात्वे है जहां पर ट्रैक बना हुआ था यह पूरा का पूरा ट्रैक अंगा един